Welcome to online exam warrior. Online exam warrior में मैं मनोज कुमार आप सभी का स्वागत करते हैं। आज हम लोग रुक्मिणी पब्लिकेशन का स्टैटिक जीके जो आया है, आपको एक सौ इक्यावन सेट है, पर सेट आपको 20 क्वेश्चन मिलेगा। कितना क्वेश्चन है? पर सेट आपको 20 क्वेश्चन है। यह पहला सेट होगा। अगर आप लोग कमेंट करके कमेंट कीजिएगा तो हम इसका वीडियो आपको एक से पाँच सेट यानी कि पाँच सेट एक वीडियो में रिवीजन क्लास बना करके आप लोगों को प्रोवाइड करेंगे। आप लोग जरूर कमेंट कीजिएगा कीजिएगा जितना ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिएगा तभी हम इसको स्टार्ट करेंगे। एक सौ इक्यावन सेट है, यानी कि आप लगाइएगा गुना कीजिएगा बीस से एक सौ इक्यावन यानी तीन हज़ार से प्लस क्वेश्चन इसमें आपको स्टैटिक जीके का, और बहुत ही अच्छा अच्छा क्वेश्चन है जो सभी प्रीवियस ईयर है, जो बीस साल पीछे रेलवे में जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं सभी क्वेश्चन को इस बुक में है। आप लोग कमेंट कीजिएगा। यह पहला वीडियो है, यह डेमो क्लास के तौर पर होगा या रिवीजन क्लास होगा। एक से पाँच सेट यानी कि पाँच सेट का वीडियो सौ क्वेश्चन हम एक सेट में करेंगे। तो आप लोग जरूर कमेंट कीजिएगा। अगर कमेंट करते हैं कि सर इस बुक को स्टार्ट करना है तो हम इसको स्टार्ट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज पहला सेट हम इस डेमो क्लास होगा, तो आप लोग जरूर कमेंट कीजिएगा। और जो लोग अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए लाइक कीजिएगा, अगर अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं आज पहला सेट है और उसके बाद आप लोग कमेंट कीजिएगा तभी इसको हम स्टार्ट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के पांच अस्थायी सदस्य कौन कौन से हैं? तो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में पांच अस्थायी अस्थायी सदस्य कौन कौन है, तो चलिए इसके बारे में पहले हम जानते हैं। क्या है कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के पांच अस्थायी सदस्य हैं चीन, फ्रांस, ब्रिटेन और यूएसए। संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुआ है 24 अक्टूबर 1945 को और 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र की स्थापना दिवस मनाया जाता है। संयुक्त सुरक्षा परिषद संयुक्त राष्ट्र का एक अभिन्न यानी कि महत्वपूर्ण अंग है। सुरक्षा परिषद संयुक्त राष्ट्र के उद्देश्यों एवं सिद्धांतों के अनुकूल अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बनाए रखने का प्रयास करती है। सुरक्षा परिषद के प्रत्येक अस्थायी सदस्य के निषेधात्मक मत प्राप्त होते हैं और सोवियत संघ के वीटो का सर्वाधिक प्रयोग किया जाता है। तो इसका क्या आंसर होगा, देखिए यहाँ पर, तो ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा, चीन, फ्रांस, रूस, ब्रिटेन और यूएसए। देखिए इसका एक ट्रिक भी आप लोग याद कर सकते हैं। ट्रिक क्या है, फ्रेश, फ्रे क्या होता है, F R A C E. F से हो जाता आपका, हो जाएगा आपको फ्रांस, आर से हो जाएगा रूस, ए से हो जाएगा अमेरिका यानी यूएसए, सी से होगा चाइना चीन और ई से हो जाएगा इंग्लैंड। तो आप लोग याद कर सकते हैं। फ्रेश एक अच्छा वर्ड बनता है, मीनिंग होता है फ्रेश।
F R A C. तो चलिए देखते हैं, अब हम दूसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सुमेलित इसमें नहीं है। तो चार ऑप्शन दिया गया है और देखते हैं इसका पहले जानते हैं क्या है कि राजस्थान परमाणु ऊर्जा संयंत्र उदयपुर पुलिस स्टेशन सुमेलित नहीं है, जो ऑप्शन नंबर ए में दिया था। तो राजस्थान रावत घाटा रावत भाटा में है जो परमाणु ऊर्जा संयंत्र है और राजस्थान के बांसवाड़ा जिला एवं कोटा जिला में भी परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित है और रावत भाटा परमाणु संयंत्र की स्थापना 1973 में हुआ है। यह कनाडा के सहयोग से हुआ था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Right answer option number A, Rajasthan परमाणु संयंत्र ऊर्जा उदयपुर में नहीं होगा, रावत भाटा है, तो ऑप्शन नंबर इसका ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए हम तीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सदीर किस नृत्य की शैली का प्राचीन नाम है? तो सदीर किस नृत्य की शैली का प्राचीन नाम है? तो यहाँ पर देखिए, सदीर भारतनाट्यम नृत्य शैली का एक प्राचीन नाम है। भारतनाट्यम तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य है और संगीत नाटक अकादमी के अनुसार वर्तमान में भारत के आठ शास्त्रीय नृत्य हैं। भारतनाट्यम, कुचिपुड़ी, कथकली, मोहिनीअट्टम, ओडिसी और मणिपुरी, कथक तथा सत्रिया। रुक्मिणी देवी अरुणडेला भारतनाट्यम की प्रसिद्ध नृत्यांगना थी। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, भारतनाट्यम का एक नया प्राचीन नाम है सदीर। चलिए चार नंबर क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है माउंट एवरेस्ट पर दो बार फतह करने वाली महिला कौन है? तो दो बार फतह करने वाली महिला है, यहाँ पर देख लीजिए, माउंट एवरेस्ट पर दो बार फतह करने वाली महिला है संतोष यादव। संतोष यादव विश्व की सबसे ऊंची पर्वत चोटी पर यानी कि माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ाई की है। एवरेस्ट की ऊंचाई जो अभी वर्तमान में जो नापी गई है वो कितना है आपका? अट्ठासी सौ अड़तालीस पॉइंट छियासी मीटर। एवरेस्ट फतह करने वाले प्रथम पर्वतारोही थे तेंजिंग नोर्गे, नेपाल की थी, और एडम हिलेरी न्यूजीलैंड की। यह कब की थी? तो यह क्या था उन्नीस सौ तिरपन में, ये याद कर लीजिएगा उन्नीस सौ तिरपन में। और एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला जुंको तेबई जापान की थी, जो भारत की प्रथम महिला बछेंद्री पाल थी। चलिए आंसर हो जाएगा इसका संतोष यादव। पांच नंबर क्वेश्चन देखते हैं। क्वांटो मैदान किस देश में है? क्वांटो मैदान किस देश में है? क्वांटो मैदान जापान में है। यह मैदान होन्शू द्वीप के मध्य में स्थित है, जो भारी वर्षा एवं उद्योग हेतु प्रसिद्ध क्षेत्र है, जो चावल, सब्जी, फल एवं पैदावार होती है। होन्शू जापान का सबसे बड़ा एवं विश्व का सात सबसे बड़ा द्वीप है। होन्शू द्वीप पर ही जापान के प्रसिद्ध शहर टोक्यो, ओसाका, कोबे, नागोया और हिरोशिमा स्थित है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। क्वांटो कहाँ का है? जापान का, और जापान में सबसे ज्यादा भूकंप आती है। पांच नंबर हो गया। छह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन असत्य है? तो कौन असत्य है? तो इसमें हो जाएगा आपका छह के आकाश मिसाइल के बारे में कोई कथन सत्य नहीं है। यह मिसाइल प्रक्षेपण 2003 में किया गया था और इसकी मैक गति 2.4 था। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर सात है, सुमेलित नहीं है कौन? तो सुमेलित नहीं है, देखिए यहाँ पर 29 दिसंबर अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस सुमेलित नहीं है। अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 24 जनवरी को मनाया जाता है और राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 11 नवंबर को नवंबर को प्रतिवर्ष मनाया जाता है, जो कि शिक्षा मंत्री मौलाना अब्दुल कलाम आजाद की जयंती पर मनाया जाता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, यह गलत है। अगला है, रेणुका झील कहाँ स्थित है? देखिए यह क्वेश्चन इन्फोर्समेंट एसआई में पूछा गया क्वेश्चन है। तो यह कहाँ पर है? तो हिमाचल प्रदेश। देखिए इसके बारे में क्या है, रेणुका झील हिमाचल प्रदेश में स्थित है। रेणुका झील भारत की सबसे ऊंची यानी कि सबसे सबसे छोटी आर्द्रभूमि का है। असम में हाफलोंग झील, चंदुबी झील और दीपोर झील स्थित है। सूर्य सूर्यधार झील का लोकार्पण 2020 में उत्तराखंड में स्थित किया गया। नक्की पुष्कर, सांभर झील और रामगढ़ झील, पिछोला झील इत्यादि राजस्थान में स्थित हैं। अगला क्वेश्चन है, गुट निरपेक्ष आंदोलन की स्थापना शामिल नेता हैं। तो कौन है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गुट निरपेक्ष आंदोलन की स्थापना मार्शल जोसेफ टीटो यानी कि युगोस्लाविया युगोस्लाविया कर्नल नासिर मिस्र एवं पंडित जवाहरलाल नेहरू शामिल थे। गुट निरपेक्ष आंदोलन की स्थापना 1961 में हुई थी और गुट निरपेक्ष आंदोलन नॉन एग्रीमेंट मूवमेंट का मुख्यालय जकार्ता यानी इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता जो 2050 तक यानी कि जल में समावेश होने वाला राजधानी है। और गुट निरपेक्ष आंदोलन के सदस्य राष्ट्रों ने मित्र राष्ट्र और धुरी राष्ट्र के साथ किसी में शामिल न होने और तटस्थ रहने की नीति अपनाई है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ए, बी और डी। दस नंबर क्वेश्चन है, डायना मंदिर हेतु प्रसिद्ध है। तो डायना मंदिर प्रसिद्ध है किस लिए? तो दोस्तों आप लोग हम वैसे बता दिए हैं कि यह वीडियो आपको डेमो वीडियो होगा। अगर आप लोग चाहते हैं इस बुक को स्टार्ट करना तो आप लोग जरूर स्टार्ट कीजिए, क्योंकि आने वाले सभी एग्जाम के लिए स्टैटिक जीके बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। देखिए अभी जो NTPC का एग्जाम हो रहा है इसमें आपको खाली केवल एनटीपी आपको ज़्यादा फोकस दिया किया जा रहा है स्टैटिक जीके से। बहुत कम से कम क्वेश्चन Current Affairs और क्या कहते हैं आपको साइंस से पूछा जा रहा है। तो आप लोग जरूर कमेंट कीजिएगा, क्योंकि वह बुक बहुत ही अच्छा है, मैंने यह बुक खरीदा हुआ है। आप लोग कहिएगा तो हम इसको प्रोवाइड कर देंगे, जिसमें आपको एक सौ इक्यावन सीट है, हम आपको पाँच सेट के हिसाब से आपको इसमें चलाएंगे। तो तीस पंचे एक महीना के अंदर हम इसको ख़त्म कर देंगे। आने वाले जो भी आपका, आपका एग्जाम अगर दूसरे फेज में है तो आप लोग जरूर कमेंट कीजिएगा और इस वीडियो को देखने के बाद कमेंट जरूर कीजिएगा कि वीडियो ए, ए, बुक को स्टार्ट करना है या नहीं। तो डायना मंदिर किस लिए प्रसिद्ध स्थान है? तो डायना मंदिर हेतु इन्फेस, इन्फेसस प्रसिद्ध स्थान है। यह मंदिर एशिया के उत्तरी पश्चिम क्षेत्र तुर्की में स्थित है। तुर्की के ही पश्चिमी समुद्र तट पर समरना नामक प्रसिद्ध बंदरगाह है। पशुपति मंदिर काठमांडू में स्थित है और सऊदी अरब में स्थित। मक्का इस्लाम धर्म का पवित्र स्थान है। यरूशलेम में स्थित बैथले इस मसीह ईसा मसीह का जन्मस्थल है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो जरूर कमेंट कीजिएगा, जिसमें हम पाँच पाँच सेट के हिसाब से आपको कमेंट हम दे, दे, डाल डेली आपको प्रोवाइड करेंगे। नींद का अध्ययन होता है तो नींद का अध्ययन क्या होता है? हिप्नोलॉजी में। और क्रोमेटोलॉजी के अंतर्गत रंग का अध्ययन, अस्थियों के जोड़ा का अध्ययन को ऑर्थोलॉजी और कालक्रम के अध्ययन को क्रोनोलॉजी। तो ऑप्शन नंबर ए हिप्नोलॉजी हो जाएगा। सुमेलित करना है आपको, तो चलिए देखते हैं यहाँ पर विकल्प ए सही है। मेहंदी को सुहागा और सौभाग्य का प्रतीक माना जाता है। राजस्थान के बिस्सा जाति के लिए महिला कभी भी मेहंदी नहीं लगती है। अरिपन मधुबनी चित्रकला को कहा जाता है और चौक पूर्णा लोक कला उत्तर प्रदेश में भूमि अंकन लोक कला है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। तेरह नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो देखिए यहाँ पर है डी सुमेलित नहीं है। लाल त्रिकोण परिवार नियोजन से होगा, रेड क्रॉस डॉक्टरी सहायता, अस्पताल खतरा यातायात रोकने के लिए होगा, हरा प्रकाश आपको रास्ता साफ सिग्नल होगा, पीला प्रकाश सावधानी से आगे बढ़ने के लिए प्रतीक है और लाल प्रकाश खतरे का प्रतीक है। आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सभी सुमेलित हैं। चौदह नंबर है CTBT comprehensive nuclear test ban treaty अब अस्तित्व में आया था। तो कब अस्तित्व में आया था? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए क्या है, CTBT comprehensive nuclear test ban treaty का स्थापना उन्नीस सौ छियानवे में हुआ था। इस संधि के परमाणु परीक्षण में प्रतिबंधित करने के परमाणु प्रसार को रोकने के लिए व्यवस्था की गई थी। अब तक एक सौ तिरासी देशों में इन संधि पर हस्ताक्षर किए। कितने हैं सीटीबीटी में? एक सौ तिरासी हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ छियानवे। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, डाओचेंग येडिंग एयरपोर्ट कहाँ स्थित है? इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्या है? डाओचेंग येडिंग एयरपोर्ट तिब्बत में स्थित है। यह हवाई अड्डा चीन में सिचुआन प्रांत में स्थित है। यह दुनिया की सबसे ऊंची यानी चौवालीस से ग्यारह मीटर की हवाई अड्डा ऊंचाई है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी तिब्बत। और सोलह नंबर क्वेश्चन है, लास्ट सफर किसने चित्रण किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा? Option number B Leonardo da Vinci. तो क्या है last supper Leonardo da Vinci चित्रण किया गया था। लियोनार्डो दा विंसी इतालवी चित्रकार थे। इनकी प्रसिद्ध रचना मोनालिसा है। माइकल एंजेला यह इतालवी यानी इटली के थे, यह मूर्तिकार एक चित्रकार थे। और पाब्लो पिकासो स्पेन के प्रसिद्ध चित्रकार थे। और रेमान, रेम्ब्रांट नीदरलैंड के एक चित्रकार थे। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, ऊंट का प्रसिद्ध व्यापार किस वार्षिक मेले में होता है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी पुष्कर मेला कहाँ पर लगता है? उदयपुर में।
पुष्कर मेला में हिस्सा है। यह कार्तिक पूर्णिमा के समय प्रारंभ होने वाला एक कार्तिक मेला है, जो मेल, यह मेला कुंभ मेला के विश्व का सबसे बड़ा धार्मिक सम्मेलन होता है, जो चार पवित्र तीर्थ स्थल प्रयागराज, हरिद्वार, नासिक और उज्जैन के बारह वर्ष के अंतर पर होता है। अठारह नंबर को स्वतंत्रता की प्रतिमा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी कहाँ स्थित है? तो statue of liberty, statue of unity ने लिबर्टी कहाँ पर स्थित है? इसका आंसर होगा option number D, New York America में। यूनिटी कहाँ पर है? तो हमारे इंडिया के गुजरात के अहमदाबाद में है। देखिए क्या स्वतंत्रता की प्रतिमा ये स्टैच्यू ऑफ यूनिटी न्यूयॉर्क में स्थित है। फ्रांस में अमेरिका को यह प्रतिमा उपहार दिया गया था। यह प्रतिमा न्यूयॉर्क के शहर मैनहट्टन में लिबर्टी द्वीप पर स्थित है। यह प्रतिमा का डिजाइन फ्रांसीसी मूर्तिकार फ्रेडरिक अगस्त बार्थोल्दी ने तैयार किया था। इस प्रतिमा को उन्नीस सौ चौरासी में यूनेस्को के विश्व विरासत स्थल में घोषित किया था। जापान की राष्ट्रीय पोशाक क्या है? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, कीमोनो। जापान की राष्ट्रीय पोशाक किमोनो है। सरोंग दक्षिण पूर्वी एशिया और दक्षिण पूर्व एशिया में पहनी जाने वाली पोशाक है। चादर भारत की प्रचलित पोशाक में से एक है। जापान में फूलों की सजावट की प्रक्रिया इकेबाना कहा जाता है। और अगला क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन बीस नंबर, विश्व की जीसस क्राइस्ट की सबसे बड़ी मूर्ति कहाँ पर है? तो यह होगा ऑप्शन नंबर ए, ब्राजील में। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर, विश्व में जीसस क्राइस्ट की सबसे बड़ी मूर्ति ब्राजील में ऊंची आधारशिला यानी उनचालीस पॉइंट छह मीटर पर है। यह प्रतिमा ब्राजील के रियो डी जेनेरियो शहर में स्थित है। यह प्रतिमा दुनिया की सबसे बड़ी आर्ट डेको शैली का मूर्ति है। मैक्सिको में क्रिस्टला रे प्रतिमा स्थित है। तो चलिए आज हम लोगों ने यह फर्स्ट सेट लगाया है रुक्मिणी का जो स्टैटिक जीके का है, जिसमें आपको आपको बता दिए हैं कि एक सौ इक्यावन सेट है, जिसमें आपको तीन सौ पर सेट बीस क्वेश्चन है, ज़्यादा नहीं क्वेश्चन है, पर सेट बीस क्वेश्चन है। हम पाँच सेट एक वीडियो में लाएंगे। कितना सेट लाएंगे? तो पाँच सेट एक वीडियो में लाएंगे, यानी कि एक सौ क्वेश्चन का सेट होगा। तो आप लोग जरूर कमेंट कीजिएगा। हम बीस से तीस दिन में पाँच से भी ज़्यादा अगर आप लोग कहिएगा, अगर पसंद कीजिएगा, अगर कमेंट करते हैं, वीडियो को लाइक कीजिएगा, तो हम लोग हम पाँच से भी ज़्यादा यानी कि होगा तो हम दो दो भी डाल सकते हैं। जैसे कि आप लोग इससे पहले हम कई वीडियो में कई सेट आप लोगों को बताए थे कि समय से पहले ही आप लोगों को प्रोवाइड कर दिए थे। तो आप लोग जरूर कमेंट कीजिएगा। कमेंट करते हैं तो हमको आपको बीस दिन के अंदर में भी कहिएगा तो हमको आपको इसको इंड कर देंगे। तो जरूर कमेंट कीजिएगा। यह बुक मैंने ले लिया है ये बुक, क्योंकि हम पटना में रहते हैं तो हम लोग को ईजिली यहाँ पर मिल जाता है बुक। तो आप लोग कहिएगा तो जरूर इस वीडियो बुक को लाएंगे। अगर नहीं आप लोग के दिमाग में कोई दूसरा बुक है जो बुक आप लोग चाहते हैं तो आप कहिएगा, तो हम यहाँ से आप लोग को प्रोवाइड करवा देंगे। Thank you.